भागलपुर से आखिर कौन चुनाव लड़ने वाला है? भागलपुर से Congress के Ajit Sharma चुनाव लड़ेंगे या उनकी बेटी Neha Sharma? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. 2024 lok sabha चुनाव का आगाज हो चुका है। एक तरफ जहां हर पार्टी अपने स्तर से तैयारियों में लग चुकी है, तो वहीं दूसरी तरफ कौन से सीट से कौन चुनाव लड़ेगा, इसको लेकर भी लगातार बातें जो हैं वो निकलकर सामने आ रही हैं। अगर हम भागलपुर की बात करें तो भागलपुर से चुनाव लड़ने को लेकर एक तरफ ये खबरें निकलने लगी कि इस बार भागलपुर से चुनाव Ajit Sharma की bollywood एक्ट्रेस Neha Sharma यानी उनकी बेटी लड़ सकती हैं। अब इसको लेकर Ajit Sharma ने खुद खुलासा किया है। Ajit Sharma ने Neha Sharma के चुनाव लड़ने को लेकर क्या कुछ बोला है, चलिए हम आपको बताते हैं। भागलपुर के विधायक और Congress के वरिष्ठ नेता Ajit Sharma की बेटी Neha Sharma इस बार lok sabha चुनाव नहीं लड़ेंगी, बल्कि Ajit Sharma ही भागलपुर से Congress की ओर से दावेदार हैं। बाकायदा उन्होंने इसके लिए क्षेत्र में तैयारी भी शुरू कर दी है। उन्होंने कहा कि उनकी बेटी नेहा की bollywood में काफी ज्यादा व्यस्त हैं, इस बार वो चुनाव नहीं लड़ सकती, इसलिए Congress से वही चुनाव लड़ेंगे। भागलपुर से 2019 में राजद के बुलो मंडल चुनाव लड़े थे। इस चुनाव में उन्हें शिकस्त मिली थी। 2014 में वो अच्छे मतों से चुनाव जीते। भागलपुर से Ajit Sharma 3 बार विधायक चुने जा चुके हैं। lok sabha चुनाव 2024 के लिए राजद ने अभी तक प्रत्याशियों के नाम की घोषणा नहीं की है। इस बीच Congress की इस सीट पर दावेदारी बढ़ गई है। उम्मीद है कि Congress ही चुनाव लड़ेगी। 3 टर्म से विधायक Ajit Sharma के विधान मंडल दल के नेता भी रह चुके हैं। इससे पहले Ajit Sharma ने अपने बयान में कहा था कि हम तो चाहते हैं कि मेरी बेटी भागलपुर से चुनाव लड़े, क्योंकि हम तो विधायक हैं। वहीं सीट बंटवारे पर उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि Congress को 9 से 10 सीट मिल सकती है। भागलपुर में दूसरे चरण में चुनाव होना है। अभी तक राजद के प्रत्याशियों ने नाम का ऐलान नहीं किया गया, लेकिन आरजेडी ने कई नेता patna में डेरा डाल चुके हैं। टिकट को लेकर राजद से लगातार मंथन चल रहा है। patna में मौजूद भागलपुर के राजद नेताओं का दावा है कि भागलपुर की सीट आरजेडी के खाते में रहेगी। एक तरफ जहां Congress के विधायक Ajit Sharma ने कहा है कि अब भागलपुर से उनकी बेटी नहीं बल्कि वो खुद चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि Neha Sharma bollywood में काफी ज्यादा व्यस्त हैं और इसके कारण वो चुनाव नहीं लड़ेंगी। आपको बता दें कि भागलपुर से चुनाव लड़ने को लेकर लगातार ये खबरें निकलकर सामने आ रही थी कि bollywood की एक्ट्रेस Neha Sharma इस बार चुनाव लड़ सकती हैं। Neha Sharma Congress विधायक भागलपुर के Ajit Sharma की बेटी हैं। वो bollywood में एक्ट्रेस हैं और उनको लेकर ये खबरें जो हैं वो लगातार सामने आ रही थी। लेकिन अब Ajit Sharma ने साफ-साफ इन बातों से इनकार किया है।
और कहा है कि Neha Sharma bollywood में काफी ज्यादा बिजी हैं। Neha Sharma bollywood में काफी ज्यादा बिजी हैं और इसके कारण वो चुनाव नहीं लड़ने वाली हैं और Ajit Sharma ही इस बार चुनाव लड़ने वाले हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।